हेलो फ्रेंड्स, तो इस चैनल पर हम आपको नेक्स्ट के लिए बताते हैं कि कौन सा डाटा आ रहा है क्रूड ऑयल और usoil में और कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो कि इम्पैक्ट डाल रही हैं इनके ऊपर और साथ ही हमारे जो नेक्स्ट TARGET हैं वो क्या रह सकते हैं। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं कि 11 अगस्त 2023 को यानी कि फ्राइडे को कौन सा डाटा आ रहा है और क्या इम्पैक्ट उसका पड़ेगा क्रूड ऑयल और usoil पर और क्या हमारे रहेंगे टारगेट्स। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि जो पिछले टारगेट्स मैंने आपको दिए थे यहाँ पर उनका क्या रहा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो हमारे टारगेट्स थे वो यहाँ पर फुली अचीव हुए हैं ऊपर की तरफ को, और डाउन साइड को जब ये आया तो डाउन साइड को के भी हमारे जो टारगेट्स हैं वो अचीव हुए हैं। यहाँ पे जो मैंने आपको यहाँ पर मैक्सिमम लेवल दिए थे उन लेवल्स तक ये गया और वो उसके बाद ये वापस नीचे को यहाँ पर आया है। और सेम यही चीज़ यहाँ पर usoil में भी आप देख सकते हैं, ऊपर की तरफ के भी टारगेट्स अचीव हुए हैं और जब नीचे वाले लेवल्स ब्रेक हुए हैं तो उसके बाद हमारे नीचे वाले टारगेट्स भी अचीव हुए हैं। तो अब हम बात कर लेते हैं कि कौन सी चीज़ें हैं जो कि इम्पैक्ट डाल रही हैं यहाँ पर क्रूड ऑयल पर। तो सबसे पहले तो यहाँ पर आज काफ़ी सारा डाटा आना था। मेनली जो डाटा आना था वो आना था ओपेक की जो एक रिपोर्ट आनी थी उसका डाटा। तो यहाँ पर जो ओपेक की जो रिपोर्ट आई है उसका बहुत ज़्यादा इंपैक्ट देखने को नहीं मिला है। रीज़न उसका ये है कि उन्होंने जितना भी चीज़ें जो उन्होंने पिछली बार कही थी मोस्टली वही चीज़ें उन्होंने इस बार भी कही हैं और कुछ भी ऐसा नया उन्होंने नहीं कहा है जिससे कि इम्पैक्ट आए। ना तो उन्होंने प्रोडक्शन से रिलेटेड रिलेटेड कुछ कहा, ना ही जैसा कि उम्मीद की जा रही थी कि प्रोडक्शन से रिलेटेड वो अपना जो सऊदी अरेबिया है वो वॉलंटरीली जो है और प्रोडक्शन कम करेगा ताकि जो क्रूड ऑयल है वो मार्केट में और ऊपर जा सके, तो ऐसा भी उन्होंने नहीं करा। तो जिसकी वजह से यहाँ पर कोई चेंज नहीं आया और क्रूड ऑयल जो है वैसा का वैसा ही रहा। लेकिन हाँ, जो चेंज आया है वो आया है यहाँ पर जो डाटा आया है छः बजे, छः बजे का डाटा आना था, मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि उसका भी इम्पैक्ट पड़ेगा। और सीपीआई का डाटा आया है और जो कंज्यूमर का जो यहाँ पर जो इनिशियल जॉबलेस क्लेम्स का डाटा है वो आया है। और जो यहाँ पर सीपीआई है यानी कि इन्फ्लेशन है यूनाइटेड स्टेट्स का, वो पिछले जो इन्फ्लेशन था उससे थोड़ा सा बढ़ा हुआ आया है, जिसकी वजह से ये चांसेस हमारे बढ़ जाते हैं कि जो यहाँ पर फेड है वो नेक्स्ट जो अपना इंटरेस्ट रेट बढ़ाए तो वो थोड़ा सा यहाँ पर बढ़ाए। और साथ ही जो हॉकिश स्टेटमेंट्स दी जा रही हैं जितने भी फेड के डिफरेंट डिफरेंट मेंबर्स हैं उनके द्वारा, वो भी हॉकिश स्टेटमेंट ही दे रहे हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर और इंडिकेशन मिल गई है कि थोड़े बहुत और ज़्यादा इंटरेस्ट रेट यहाँ पर बढ़ सकते हैं फेड के द्वारा, जिसकी वजह से डीएक्सवाई जो है उस डाटा के आने के बाद ऊपर की ओर को गया है और एज अ रिजल्ट यहाँ पर क्रूड ऑयल जो है उसमें गिरावट देखने को हमें मिली है।
और यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें और भी हैं जो कि इम्पैक्ट डाल रही हैं। यहाँ पर कल यानी कि फ्राइडे को इम्पॉर्टेंट दो और इम्पॉर्टेंट डाटा आने हैं। सबसे पहला जो इम्पॉर्टेंट डाटा आना है वो आना है 1:30 पर। अगर आपने हमारी जो डाटा वाली जो वीडियो हम आपके लिए लेकर के आते हैं वो नहीं देखी तो उसको आप ज़रूर देखिए। मैं आपको डेली बोलता हूँ क्योंकि उसमें जो डाटा होता है वो इम्पैक्ट ज़रूर डालता है क्रूड ऑयल और बाकी कमोडिटीज़ के ऊपर। तो 130 पर आईईए की मंथली रिपोर्ट आनी है, उसे आप देखिए और उस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पर हमें मूव देखने को मिल सकता है। और उस रिपोर्ट में नेक्स्ट मंथ के लिए यही बताया जाएगा कि कितनी प्रोडक्शन रह सकती है, क्या डिमांड रह सकती है। तो उसके बेसिस पर यहाँ पर हमें ट्रेड मिल सकता है 130 पर। और साथ ही नेक्स्ट जो डाटा आना है वो 10:30 पर भी आना है, जिसमें कि rig count, oil rig count, जो Baker Hughes oil rig count है उसका डाटा आना है कि कितनी मशीन्स जो हैं वो एक्टिव इस टाइम हैं जो कि प्रोडक्शन कर रही हैं क्रूड ऑयल की यूनाइटेड स्टेट्स में, उनका डाटा आना है। तो वो भी इम्पैक्ट यहाँ पर ज़रूर डाल सकता है। अगर वो ज़्यादा आता है तो यानी कि मशीनरी की संख्या अगर ज़्यादा आती है तो इसका मतलब है कि सप्लाई बढ़ेगी, जो कि नेगेटिव होगा क्रूड के लिए। और अगर सप्लाई यहाँ पर लगता है कि कम होगी, और वो क्यों लगेगा, क्योंकि अगर मशीनों की संख्या कम हो गई जो कि प्रोडक्शन कर रही हैं, जो कि एक्टिव हैं प्रोडक्शन में, उसकी संख्या अगर कम हो गई तो इसका मतलब है कि जो सप्लाई है वो भी कम हो जाएगी और इसकी वजह से क्रूड ऑयल में उछाल हमें देखने को मिल सकता है। ज़रूरी नहीं है कि कल जो डाटा आना है साढ़े दस बजे, जो ये बेकर ह्यूज ऑयल रिग का डाटा आना है, एग्जैक्टली उसी टाइम पर हमें उछाल देखने को मिले। कई बार हमें देखने को मिल सकता है उस टाइम, कई बार हमें नेक्स्ट जो वीक है मंडे को उस वहाँ पर उस टाइम हमें देखने को मिल सकता है। तो ये चीज़ें हैं जिनके ऊपर यहाँ पर आपकी नज़र रहनी चाहिए फ्राइडे को। और यहाँ पर चाइना की तरफ से भी जो डाटा है वो पॉजिटिव ही है। चाइना ने अपना जो इंपोर्ट है वो बढ़ाया है जो क्रूड ऑयल का, क्योंकि वो नंबर वन इंपोर्टर है। मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ पिछले वीडियो में भी, चाइना ने जो है इंपोर्ट अपना बढ़ाया है, तो वो चीज़ें जो है वो पॉजिटिव हैं क्रूड ऑयल के लिए। और जो सप्लाई का एक प्रॉब्लम बनी हुई है, जो कि मैंने आपको पिछली वीडियो में भी बताया था कि जो रशिया के ऊपर जो यूक्रेन ने ब्लैक सी पे में जो उनकी उसकी जो यहाँ पर जो शिप थी उसके ऊपर जो अटैक किया, तो उसकी वजह से भी यहाँ पर सप्लाई में थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है, तो वो भी एक सपोर्ट का यहाँ पर रीज़न बन सकता है। तो पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों ही चीज़ें हैं। फिलहाल जो ये नीचे की ओर को जा रहा है उसका मेन रीज़न है डॉलर इंडेक्स का मजबूत होना, लेकिन वो ज़्यादा देर तक इम्पैक्ट नहीं रहेगा, उसके बाद ये वापस ऊपर की ओर को भी मूव कर सकता है। तो यहाँ पर अब हमारे डाउन साइड के टारगेट्स की हम सबसे पहले बात कर लेते हैं। यहाँ पर जो हमारा नेक्स्ट TARGET रह सकता है वो रहेगा, यहाँ पर ये लेवल है 6879 का। क्रूड ऑयल की हम बात करें पहले, उसके बाद यूएस ऑयल की बात कर लेंगे।
तो 6879 का ये लेवल है, इसके नीचे अगर रेड कैंडल की क्लोजिंग हमें देखने को मिलती है तो फिर उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट TARGET यहाँ पर रह सकता है वो हमारा लेवल ये रह सकता है 6852 का। और 6852 के बाद आप यहाँ पर ये जो एरिया है ये एक आपको यहाँ पर थोड़ा सा रेसिस्टेंस देखने को मिल सकता है, I am sorry यहाँ पर सपोर्ट देखने को आपको मिल सकता है। और उसके बाद अगर इस लेवल को भी ब्रेक कर देता है यानी कि 6840 को, तो उसके नीचे आपका जो नेक्स्ट TARGET यहाँ रहेगा वो 6821 का रहेगा। ब्रेक करने का मतलब है कि वन आवर वाली कैंडल की पूरी क्लोजिंग इसके नीचे आनी चाहिए। यहाँ पर भी अगर इस इस लेवल को ब्रेक करने की बात कर रहा हूँ तो इसका मतलब है कि रेड कैंडल की क्लोजिंग इस लेवल के पूरे नीचे आनी चाहिए, क्लोज होनी चाहिए वन आवर वाली कैंडल, तब हम नेक्स्ट TARGET यहाँ पर ले सकते हैं नेक्स्ट अपना। अब हम ऊपर की तरफ की भी बात कर लेते हैं क्योंकि पॉजिटिव न्यूज़ भी है और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि पॉजिटिव न्यूज़ की वजह से यहाँ पर ये ऊपर को भी गया है और नीचे को भी आया है, दोनों तरफ के TARGET अचीव हुए हैं। और जब हम इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं तो इंट्राडे में पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों तरफ को ही जा सकते हैं और इसलिए हमारे दोनों तरफ के ही TARGET बनते हैं। पर्टिकुलर लेवल ब्रेक होने दीजिए और उसके बाद जो है हमारे नेक्स्ट TARGET अचीव होने के चांसेस और बढ़ जाते हैं। अब यहाँ पे ये लेवल है 6908 का, इस लेवल के ऊपर अगर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आती है वन आवर वाली तो फिर हमारा नेक्स्ट TARGET 6943 का रह सकता है। और 6943 के ऊपर भी अगर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट TARGET हमारा 6962 का रह सकता है। तो ये था एनालिसिस क्रूड ऑयल में। अब हम बात कर लेते हैं कि usoil में हमारे क्या TARGET रह सकते हैं। तो usoil में ट्रेड लेने के लिए आपके पास फॉरेक्स ट्रेडिंग अकाउंट होना चाहिए और एक्सनेस का अकाउंट अपना ओपन कर लीजिए। मैं पर्सनली इसका यूज़ करता हूं, इसलिए मैं आपको भी रेकमेंड करता हूं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, सबसे ऊपर आपको लिंक मिलेगा एक्सनेस का, उस पर क्लिक कीजिए और अपना अकाउंट ओपन कर लीजिए। यहाँ पर बहुत ही बढ़िया तरीके से आप ट्रेडिंग कर सकते हैं। यहाँ पर आपको स्मूथ ट्रेडिंग ट्रेडिंग मिलेगी। कोई भी जैसे क्रूड ऑयल में आपको यहाँ पे आप देख सकते हैं कि गैप अप हुआ, इतना बड़ा गैप अप यहाँ पर हुआ, लेकिन जो usoil है वहाँ पर स्मूथ ट्रेडिंग हुई और आपका एक बहुत बढ़िया ट्रेड यहाँ पर बन सकता था। उसी तरह से जो यहाँ पर मार्जिन है वो आपको कुछ भी नहीं देना होता। 0.01 का जो लॉट है वो आप सिर्फ 3.50 डॉलर से शुरू कर सकते हो और अपनी प्रॉफिट अर्निंग शुरू कर सकते हो। और तो यहाँ पर इनका अपना एनालिसिस भी होता है और साथ ही अपने टारगेट्स ही आपको देते हैं और साथ ही जो वर्ल्ड वाइड चीज़ें चल रही हैं उनका भी आपको अपडेशन देते रहते हैं। तो अपना अकाउंट जल्दी से ओपन कर लीजिए। आपकी हेल्प के लिए यहाँ पर वीडियोस बनाई हुई हैं कि कैसे अकाउंट ओपन कर सकते हैं, मनी ऐड कर सकते हैं, विड्रॉ कर सकते हैं, पिप्स क्या होते हैं, स्प्रेड साइज क्या होते हैं, उनको आप देखिए। और यहाँ पर जो मनी विड्रॉ होता है वो बहुत ही सेफ तरीके से होता है, बैंक टू बैंक विड्रॉ होता है, यानी कि कंपनी डायरेक्टली आपके अकाउंट में पैसा नहीं डालती, आप के अकाउंट में पैसा बैंक के थ्रू आता है। तो इस वजह से यहाँ पर बहुत ही सेफ है। मैं पर्सनली इसका काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहा हूँ, तो मैं आपको भी ये हाईली रिकमेंड करता हूँ। अब हम बात कर लेते हैं कि usoil में हमारे क्या TARGET रह सकते हैं। तो usoil में यहाँ पर जो ये लेवल है, इस लेवल को आप ब्रेक होने दीजिए। 82.98 के नीचे अगर रेड कैंडल की क्लोजिंग हमें देखने को मिलती है तो फिर हमारा जो नेक्स्ट TARGET यहाँ पर रह सकता है वो 82.65 का रह सकता है। और 82.65 के नीचे भी अगर रेड कैंडल की क्लोजिंग आती है तो 82.38 हमारा नेक्स्ट TARGET यहाँ रह सकता है। जबकि ऊपर की तरफ के लिए ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग यहाँ पर आने दीजिए और उसके ऊपर हमारा जो नेक्स्ट TARGET यहाँ रहेगा वो 83.43 का रह सकता है। और इसके ऊपर भी अगर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट TARGET हमारा 83.62 का रह सकता है। और इसके ऊपर भी अगर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट TARGET हमारा 83.87 का रह सकता है। तो ये था एनालिसिस usoil और क्रूड ऑयल में। और अगर आपने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक उसका आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन कर लीजिए, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। वहाँ पे हम आपको डाटा का अपडेशन भी देते रहते हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को आप जितना हो सके उतना शेयर कीजिए, जहाँ पे भी आप सोशल मीडिया पर हैं उस पर आप शेयर कीजिए इसे, क्योंकि शेयर करने पर नॉलेज और स्प्रेड होता है और साथ ही हमें भी एक मोटिवेशन मिलता है अगर हमारी वीडियोस पे अच्छे रिस्पॉन्स आते हैं तो। और अगर आपको वीडियोस पसंद आ रही हैं तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। और ये वीडियोस आपको सिर्फ एजुकेशन पर्पस के लिए बनाई जा रही हैं, हम से भी रजिस्टर्ड फाइनेंशियल एडवाइजर्स नहीं हैं, तो ट्रेड लेने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर सलाह लीजिए। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then have a nice day, good bye.